ये लगभग आधा किलो लौकी है। लौकी को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। अब इसे छील कर ग्रेट कर लेंगे। तो लौकी को मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। इसमें एक कप बेसन छान कर ऐड करेंगे। अब इसमें क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर, तीन पिंच हींग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक छोटा चम्मच या टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच अजवाइन मिलाएँगे और मिक्स करेंगे। इसमें आप बारीक कटी हरी मिर्ची, हरा धनिया या थोड़ी सी कोई भी पत्तेदार हरी सब्ज़ी बारीक कट करके ऐड कर सकते हैं। अब आधा कप दही डालकर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इस बैटर में हमने अभी पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है और ये लौकी के भजिए बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट बैटर है। इससे आप लौकी के मज़ेदार भजिए भी बना सकते हैं। अब इसमें आधा कप पानी ऐड करके मिक्स करेंगे। तो इस तरह से बैटर की कंसिस्टेंसी होना चाहिए। अब कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा चटक जाए तो बेसन का घोल डाल देंगे। अब जिस बर्तन में बेसन को घोला था उसमें क्वार्टर कप जितना पानी ऐड करेंगे और इस पानी को भी ऐड कर देंगे। अब मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाएँगे। इसे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, नहीं तो बेसन की गांठें पड़ना शुरू हो जाएगी और बेसन ठीक से सेट नहीं होगा। चार से पाँच मिनट में ही ये अच्छे से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए बेसन अच्छे से गाढ़ा हो गया है। इस प्रोसेस में मुझे 10 से 12 मिनट लगे। अब किसी ट्रे या कोर वाली थाली को तेल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब इसे गर्मा गर्म थाली में डाल देंगे। अब स्पैचुला के ऊपर भी थोड़ा सा तेल लगाकर इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। इसके किनारों को भी एक सा कर लेंगे। अब इसे 10 से 15 मिनट सेट होने के लिए रख देंगे। 15 मिनट हो गए हैं और बेसन अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसके पीसेस कट कर लेंगे। आप अपने हिसाब से डायमंड या स्क्वायर शेप कट कर सकते हैं। ये ऐसे ही खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और कोई नहीं कहेगा कि इसे लौकी से बनाया है। तो ये लौकी वाली बेसन की कतली बनकर तैयार है। तो लौकी बेसन कतलियों को मैंने अलग कर लिया है। अब यहाँ दो मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च 10 से 12 कलियाँ लहसुन और आधा इंच टुकड़ा अदरक का मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। अब कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो एक पिंच हींग, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच सौंफ और क्वार्टर टी स्पून मेथी दाना डालेंगे। ज़ीरा चटक जाए तो एक बारीक कटी बड़ी प्याज डाल देंगे और गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करेंगे। प्याज का रंग गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब क्वार्टर टी स्पून गरम मसाला पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। मसालों को हल्का सा फ्राई करने के बाद टमाटर वाला पेस्ट डाल देंगे और मिक्सर में पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब क्वार्टर कप दही ऐड करेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर तेल अलग होने तक मसाले को भूनेंगे।
तो मसाला अच्छी तरह से भुन गया है, तेल अलग हो गया है। अब इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। इसकी ग्रेवी को पतला ही रखना है क्योंकि बेसन की कतली ग्रेवी को एब्जॉर्ब करेगी और ग्रेवी बाद में थिक हो जाएगी। तो ग्रेवी को मैंने इतना पतला रखा है। अब इसमें बॉईल आने देंगे। बॉईल आ गया है। अब इसमें louki besan ki katli डाल देंगे और ढककर लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट पकाएँगे। ये मैंने बारह लौकी की कतलियों को अलग रख लिया है। अब तवे को तेल से अच्छे से ग्रीस करके गरम करेंगे। तवा गरम हो जाए तो एक छोटा चम्मच तिल, एक छोटा चम्मच राई, दो हरी मिर्ची लंबाई में कटी हुई और थोड़े से कढ़ी पत्ता डालकर फ्राई करेंगे। राई चटक जाए तो तवे पर louki besan ki katliyan रख देंगे और मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट शैलो फ्राई करेंगे। और इसी तरह से दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे। इसे आप चाय के साथ नाश्ते में खा सकते हैं या खाने के साथ साइड में भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है और हेल्दी भी है।
तो चार से पाँच मिनट हो गए हैं और ये louki besan की मज़ेदार सब्ज़ी भी तैयार है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और ऊपर से खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया मिलाएँगे। इसे गर्मा गर्म रोटी या चावल के साथ खाइए। तो घर में अगर मेहमान आए तो उन्हें ये louki besan की मज़ेदार सब्ज़ी और साइड में louki besan की फ्राई की हुई कतलियाँ बनाकर ज़रूर खिलाएँ, सबको बहुत पसंद आएगी। तो आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताएँ। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।